दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का MGV study point YouTube channel में। तो दोस्तों आज की हमारी मिक्स क्वेश्चन सीरीज नंबर है थर्टी सिक्स और बात करेंगे इस थर्टी सिक्स में ये कंप्यूटर की एमसीक्यू टाइप की आज टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन है और इन क्वेश्चन की ट्वेंटी क्वेश्चन की जो ये Libre Office से संबंधित है। तो बात कर रहे हैं Libre Office से संबंधित इन ट्वेंटी क्वेश्चन की। तो बने रहे इस वीडियो के साथ में लास्ट तक, लाइक शेयर करते रहें। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब भी करें और अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो बात कर लेते हैं, ये UPPCL JMRC exam based question है और साथ में सभी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण प्रश्न है जो लिब्रा के ट्वेंटी क्वेश्चन है। तो चलते हैं, बात करते हैं। इससे पहले लिब्रा का एक वीडियो अपलोड है जिसमें ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है, तो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। चलते हैं, बात करते हैं। तो आज का हमारा क्वेश्चन फर्स्ट आपके सामने स्क्रीन पे है और क्वेश्चन फर्स्ट में क्वेश्चन फर्स्ट में आपसे पूछा जा रहा है कि Libre Office प्रेजेंटेशन को किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं Libre Office में जो प्रेजेंटेशन और इसको किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है option A Impress. Libre Office में प्रेजेंटेशन को इम्प्रेस के नाम से जाना जाता है। और चलते हैं, बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है second. Question second question second में पूछा जा रहा है कि इम्प्रेस का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है। तो अब हम बात कर रहे हैं इम्प्रेस। सबसे पहले तो बात करेंगे इम्प्रेस की। ये Libre Office में प्रेजेंटेशन होता है और यहाँ पे इसका जो फाइल एक्सटेंशन पूछा जा रहा है और यहाँ पे हमारा आंसर है option B dot O D P. Dot O D P ये इम्प्रेस का डिफॉल्ट फाइल एक्सटेंशन है। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थ्री। क्वेश्चन थर्ड में स्लाइड पेन का ऑप्शन किस मेन्यू में होता है। तो अब हम बात कर रहे हैं जो स्लाइड पेन होते हैं उसका ऑप्शन किस मेन्यू में आपको प्राप्त होता है और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन ए व्यू में। स्लाइड पेन का ऑप्शन व्यू मेन्यू में होता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो इससे पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको भी सब्सक्राइब कर दीजिए। बात करेंगे क्वेश्चन फोर, इम्प्रेस में पास्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट के लिए किस शॉर्टकट की को प्रेस करेंगे। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं जो इम्प्रेस में जो पास्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट है उसके लिए हम शॉर्टकट की कौन सी यूज करेंगे, या हम ऐसे कह सकते हैं कि शॉर्टकट की कौन सी होती है इसके लिए। और यहाँ पे हमारा answer option B.
Control plus alt plus shift और प्लस में V. Control plus alt plus shift और प्लस में वी, ये इम्प्रेस में पास्ट अनफॉर्मेटेड टेक्स्ट के लिए शॉर्टकट की है। और चलते हैं, बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फाइव। क्वेश्चन फाइव में इम्प्रेस में किसी भी प्रेजेंटेशन को किस फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर सकते हैं? तो बात कर रहे हैं इम्प्रेस में जो प्रेजेंटेशन होता है उसको हम कौन से फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे हमारा आंसर है option D, all of these. उपरोक्त सभी पीडीएफ में कर सकते हैं, बीएमपी में कर सकते हैं और जीआईएफ में कर सकते हैं। जो इम्प्रेस की प्रेजेंटेशन है उसको सभी फॉर्मेट में एक्सपोर्ट कर सकते हैं, पीडीएफ में, बीएमपी और जीआईएफ में। और अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में इम्प्रेस में जब कोई भी प्रेजेंटेशन बनाते हैं तो उसका बाय डिफॉल्ट टाइटल नेम क्या होता है? जब भी हम Libre office में काम करते हैं और इसका जो प्रेजेंटेशन अगर हम इम्प्रेस में तैयार करते हैं तो उसका जो फाइल नेम है वो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है? जो प्रेजेंटेशन की फाइल नेम है उसका बाय डिफ़ॉल्ट ही, यानी ऑटोमेटिक उसका जो नाम है वो क्या होगा। और यहाँ पे हमारा आंसर है option C, untitled first, untitled first हो जाएगा। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवन। क्वेश्चन सेवन आपके सामने स्क्रीन पे है और आपसे पूछा जा रहा है क्वेश्चन सेवन में Libre Office ड्रा में रूलर की शॉर्टकट की क्या है? तो बात कर रहे हैं जो Libre Office है उसमें रूलर की शॉर्टकट की कौन सी है। और यहाँ पे हमारा answer option A, control plus shift plus R. Libre Office Draw में रूलर के लिए जो शॉर्टकट की यूज की जाती है वो control plus shift plus R है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एट। क्वेश्चन एट में आपसे पूछा जा रहा है कि Libre Office ड्रा में हाइपर लिंक की शॉर्टकट की क्या है। तो अब हम बात कर रहे हैं Libre Office में जो ड्रा और उसमें जो हाइपर लिंक के लिए शॉर्टकट की यूज की जाती है वो कौन सी है। और यहाँ पे हमारा answer option B, control plus K. Control plus K ये हमारी जो शॉर्टकट की है ये हाइपर लिंक की शॉर्टकट की है जो Libre Office ड्रा में यूज की जाती है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइन। क्वेश्चन नाइन में Libre Office इम्प्रेस में कितने मेन्यू होते हैं? तो बात कर रहे हैं Libre Office इम्प्रेस में मेन्यू की संख्या और आपसे पूछा जा रहा है संख्या और इसमें होता है टेन। Libre Office इम्प्रेस में मेन्यू की संख्या टेन होती है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। क्वेश्चन टेन, क्वेश्चन टेन में इम्प्रेस मिनिमम जूम प्रतिशत इज, जो इम्प्रेस मिनिमम जूम कितने प्रतिशत हो सकता है? तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि इम्प्रेस में मिनिमम जूम कितना होता है, और यहाँ पे हमारा आंसर है option A five percent. Impress में जो मिनिमम जूम है वो पाँच प्रतिशत तक का होता है। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है इलेवन। क्वेश्चन इलेवन, निम्न में से कौन सा file format Libre Office Impress में जोड़ा जा सकता है? तो अब हम उस फाइल फॉर्मेट की बात करेंगे जो Libre Office इम्प्रेस में जोड़ा जा सकता है। और यहाँ पे हम तो यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन ए में W M A, W M V और डब्ल्यू पी ई जी उपरोक्त सभी जो फाइल फॉर्मेट है वो Libre Office इम्प्रेस में जोड़े जा सकते हैं। और चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन ट्वेल्व। क्वेश्चन ट्वेल्व में इम्प्रेस में प्रीवियस स्लाइड में जाने के लिए किस की का प्रयोग करते हैं? तो अब हम बात कर रहे हैं इम्प्रेस में जो प्रीवियस स्लाइड है उसमें जाने के लिए आप कौन सी की का यूज करेंगे। और यहाँ पे हमारे पास आंसर है option D P. Option D में हम पी जो शॉर्टकट की का यूज करके इम्प्रेस में प्रीवियस स्लाइड में यानी लास्ट स्लाइड में जा सकते हैं। जो लास्ट स्लाइड है उसमें जाने के लिए हम इम्प्रेस में पी शॉर्टकट की का यूज करेंगे। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है थर्टीन जो आपके सामने स्क्रीन पे है। क्वेश्चन थर्टीन में पूछा जा रहा है कि इम्प्रेस में टेक्स्ट बॉक्स के लिए किस की का प्रयोग किया जाता है। तो अब हम बात कर रहे हैं इम्प्रेस में जो टेक्स्ट बॉक्स के लिए शॉर्ट की का यूज किया जाता है, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी एफ टू। जो फंक्शन की सेकंड है वो यूज करेंगे इम्प्रेस में टेक्स्ट बॉक्स के लिए, और ये एफ टू जो ऑप्शन बी सही है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन फोर्टीन में इम्प्रेस में व्हाइट बैकग्राउंड के लिए किस की का प्रयोग किया जाता है? तो अब हम बात कर रहे हैं इम्प्रेस में जब आपको व्हाइट बैकग्राउंड करना हो, जब बैकग्राउंड का कलर आपको व्हाइट करना हो, तो यहाँ पे हमारा आंसर ऑप्शन सी डब्ल्यू और डब्ल्यू और व्हाइट शॉर्टकट की का प्रयोग करेंगे। और चलते हैं इसी के साथ में अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है फिफ्टीन। क्वेश्चन फिफ्टीन में jump to last edit slide पर जाने के लिए किस शॉर्टकट की का यूज करेंगे? तो jump to last edit slide पर जाने के लिए हम शॉर्टकट की का यूज करेंगे, और यहाँ पे हमारा आंसर है ऑप्शन बी Alt plus shift plus F five. Alt plus shift plus F five से jump to last edit slide, यानी हम लास्ट जो एडिट स्लाइड एडिट की है उस स्लाइड में जा सकते हैं alt plus shift plus F five से। और चलते हैं, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सिक्सटीन। क्वेश्चन सिक्सटीन सिक्सटीन में स्लाइड ट्रांजिशन का ऑप्शन किसमें होता है? तो अब हम बात कर रहे हैं स्लाइड ट्रांजिशन का, और यहाँ पे हमारा जो आंसर है option C, A and B. एक तो स्लाइड और एक व्यू, दोनों में इसका ऑप्शन दिया होता है। स्लाइड ट्रांजिशन का जो ऑप्शन है वो स्लाइड और व्यू दोनों ही होता है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है option C, A and B. और अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है सेवनटीन। क्वेश्चन सेवनटीन में Libre Office इम्प्रेस में निम्न में से कौन सा व्यू नहीं होता है? अब हम बात कर रहे हैं जो Libre Office इम्प्रेस है उसमें कौन सा व्यू नहीं होता है, और यहाँ पे हमारे पास आंसर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ आपको जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं ये ऑप्शन आपके सामने स्क्रीन पे है, नॉर्मल, आउटलाइन और नोट्स, उपरोक्त सभी इनमें से कोई भी ऑप्शन Libre Office इम्प्रेस में व्यू में नहीं होता है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है एटीन। क्वेश्चन 18 में इम्प्रेस में अधिकतम जूम कितना होता है? तो अब हम बात कर रहे हैं इम्प्रेस में जो अधिकतम जूम हो सकता है वो कितना हो सकता है, और यहाँ पे हमारे पास है तीन हजार प्रतिशत। तीन हजार प्रतिशत तक इम्प्रेस में अधिकतम जूम हो सकता है। और अगर हम बात करें कम से कम कितना होता है, तो कम से कम होता है पाँच प्रतिशत तक। इम्प्रेस में कम से कम पाँच प्रतिशत तक होता है, और अधिकतम की बात करें तो ये तीन हजार प्रतिशत तक होता है। और चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नाइनटीन। क्वेश्चन नाइनटीन में Libre Office ड्रा में डुप्लीकेट शेप की शॉर्टकट की क्या है? तो यदि हम Libre Office में किसी भी फाइल की डुप्लीकेट शेप अगर तैयार करना चाहते हैं तो किस शॉर्टकट की के माध्यम से हम इसको तैयार कर सकते हैं? और यहाँ पे हमारा answer option B, shift plus F three. Shift plus में फंक्शन की थ्री है वो प्रेस करके हम Libre Office ड्रा में डुप्लीकेट शेप तैयार कर सकते हैं। ये हमारी शॉर्टकट की है। और चलते हैं, बात करते हैं। तो आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी, जो इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन ट्वेंटी में Libre Office राइटर में पेज ब्रेक करने की शॉर्टकट की है। तो बात कर रहे हैं जो Libre Office है उसमें राइटर की और जो पेज ब्रेक करने की जो शॉर्टकट की है वो है यहाँ पे हमारा answer option A, control plus enter. Control plus enter के माध्यम से हम Libre Office राइटर में पेज ब्रेक कर सकते हैं। तो दोस्तों हमने बात की है Libre Office से संबंधित शॉर्ट कीज, विभिन्न प्रकार की शॉर्ट कीज जो Libre Office में हम इनका यूज करके हम अपने कार्य को सरल बना सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, लाइक शेयर करने के लिए धन्यवाद। अभी तक अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब करें और वीडियो भी अपने फ्रेंड्स को भी फॉरवर्ड करते रहिए। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।